नमस्कार, आप देख रहे हैं The Activist और मैं हूं Aparna Yadav. यूपी में वोट बैंक की राजनीति चल रही है, अब ऐसा माना जा रहा है। कल बीजेपी के एक नेता Ravi Kishan ने Dalit के घर खाना खाया और तस्वीर ली और उन्होंने ट्विटर पर यह ट्वीट किया कि आज गोरखपुर में Dalit भाई के परिवार से सहभोज किया। इसी पर राजद ने रीट्वीट करते हुए लिखा, क्या एक Nachaniya Ravi Kishan शुक्ला और ढोंगी भोगी ठाकुर अजय बिस्टी Dalit के घर खाना खाकर दलितों को कमतरी का एहसास करा रहे हैं? क्या Dalit इंसान नहीं जो उनके घर फ्री का खाना भकोस? ये तुच्छ लोग अपनी जातीय श्रेष्ठता, अभिमान, कुल और पेटू होने के दंभ का सार्वजनिक भौंडा प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए है राजद की प्रवक्ता Sarika Paswan जी।
देखिए, अ, मैंने दो ट्वीट देखा, एक जिसमें कि Ravi Kishan जी किसी Dalit के यहाँ बैठ करके भोजन कर रहे हैं, और एक दूसरा भी ट्वीट मैंने देखा था जहाँ की वहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री योगी जी भी एक किसी Dalit के घर में बैठ करके भोजन कर रहे थे। मुझे समझ में नहीं आता है कि जब इलेक्शन होता है तब इनको दलितों की याद क्यों आती है। अब मैं पहले आपके पहले, अ, रिट्वीट जो, अ, जिसको रा-, राष्ट्रीय जनता दल ने रीट्वीट किया है, जो Ravi Kishan जी का ट्वीट है, एक मैंने वीडियो देखा था जो काफ़ी वायरल हुआ था जब लॉकडाउन हुआ था पूरे भारत में, और तब जो मजदूर Dalit गरीब जो है वो हज़ारों हज़ारों किलोमीटर की लंबी, अ, रास्ते तय करके वो जा रहे थे, अपने घरों को पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। उसी बीच में रास्ते में कहीं Ravi Kishan जी उन लोगों से मिल गए थे, जहां उन्होंने बाकायदा बोला अपने ड्राइवर को कि खिड़कियां बंद कर दो, इनके शरीर से बदबू आ रही है। ये इनकी असली हकीकत है, ये इनका असला चेहरा, असली चेहरा है, ये इनका असली चरित्र है जो इन दलितों और गरीबों के लिए रखते हैं। अरे भोजन तो वो दिखावे के लिए करते हैं, क्योंकि उनके उस भोजन करने के बदले में वो भी वहां सोचिए कि आप एक किसी Dalit के घर में भोजन करके उनको आप एहसान दिखा रहे कि देखो मैं उच्च श्रेणी का हूँ, श्रेष्ठ हूँ तुमसे, तुम्हारे घर में भोजन कर रहा हूँ, इसके बदले में तुम्हें मुझे वोट करना है। मतलब कहीं ना कहीं एक दबिश की राजनीति करना चाहते हैं जो वर्षों का से चला आ रहा था, दलितों को दबाने की कोशिश, ये आज एक बदला हुआ पैंतरा के साथ ये कर तो वही रहे हैं जो ये पहले भी करते आए थे। योगी जी का भी हमने वो दृश्य देखा कि एक Dalit के घर में बैठ करके वो भोजन करे। भोजन मत कीजिए, दलितों को अपने घर में आपको भोजन नहीं करवाना है, उन्हें अधिकार चाहिए, उन्हें सम्मान चाहिए। आप उन्हें सत्ता में अधिकार दीजिए, उन्हें आप अपने सरकार में अधिकार दीजिए, उन्हें आप अपने समाज में अधिकार दीजिए। भाई कौन Dalit आपसे चाहता है कि घर में आके आप हमारे भोजन करने? आप हमें अधिकार दीजिए ना भाई, हम अपने अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं। जब अधिकार देने की बारी आती है तब वो क्या करते हैं, आरक्षण समाप्त करने की बात करते हैं। दलितों का पे जितना ज्यादा प्रहार हुआ, चाहे Dalit पुरुष हो चाहे बच्चियां हो, ये इन्हीं के शासनकाल में ना यही हाथरस, उन्नाव, ऐसे अनगिनत कांडे हैं जहां बच्चियों के साथ बलात्कार और हत्या हुई। वो Dalit की बेटियां थी। दलितों का सम्मान है आपके अंदर? नहीं है आपके अंदर दलितों का सम्मान। आप मजाक करते हैं, आप मखौल उड़ाते हैं हमारा, इसके अलावा आप कुछ नहीं करते हैं। आप ये जो Dalit और ये जो राजनीति करते हैं ना, आप करना बंद कीजिए। हम जाग चुके हैं और आपके ऐसे पैतरे हम पे काम नहीं आने वाले हैं।
मैम, लेकिन योगी जी तो ये कहते हैं कि जब से वो सत्ता में आए हैं तब से यूपी में गुंडा राज खत्म हुआ है।
देखिए, मुझे समझ में नहीं आता है, मुंह अपने मुंह से आप अगर अपनी बड़ाई करें तो वैसे लोगों को कहते हैं ना, मुंह बोले बड़ बोले कहा जाता है, जो मुझे लगता है योगी जी काफ़ी हैं, बहुत ज़्यादा पूरे पूरे बीजेपी वाले बड़ बोले हैं। भाई एनसीआरबी की रिपोर्ट, जो क्राइम ग्राफ जो सरकार बनाती है, जो वर्तमान सरकार होती है, जो ये संस्थाएं हैं वो बनाती हैं कि राज्य में कितने हत्याएं हुई, बलात्कार हुई, चोरी हुई, छिनतई हुई, झपटई, वो सारे का डेटा जो होता है वो एनसीआरबी कलेक्ट करती है और वो जारी करती है। एनसीआरबी की रिपोर्ट आप निकाल के अगर देख लें तो आपको पता चलेगा, यूपी हो बिहार हो, जहां डबल इंजन की सरकार बिहार में भी है, यूपी में तो बीजेपी की सरकार है, सबसे ज़्यादा क्राइम ग्राफ यूपी में है। अभी नंबर वन पे यूपी है, जहां बलात्कार के मामले हो, मर्डर के मामले हो, छिनतई के मामले हो, डकैती के मामले हो, फिर आप किस बेसिस पे कह रहे हैं कि गुंडा राज को आपने समाप्त किया? भाई ये गुंडा जो है ना वो शासन कर रहा है और अब उस गुंडा शासन का काल समाप्त होने को है, जो आने वाले आपको 10 मार्च को पता चलेगा कि असल मायने में गुंडा राज समाप्त हुआ।
मैम, बीजेपी में चुनावी मौसम, यूपी में चुनावी मौसम चल रहा है और देखा जा रहा है कि बीजेपी के हैट्रिक विकेट गिर चुके हैं और ये खबर ये आ रही है कि बीजेपी के सारे नेता सपा में जा रहे हैं, तो इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, बहुतों को इन्होंने पिछले विधानसभा में ठग करके, बहुत सारे वादे करके, बहुत सब्जबाग दिखा के इन्होंने बहुतों बहुतों को अपने पार्टी में लाने का इन्होंने काम किया था। कई लोगों ने बीजेपी पे विश्वास करके और अपने पार्टी को बदला और बीजेपी में के साथ उन्होंने समर्थन भी दिया। लेकिन इन पाँच साल के कार्यकाल में उनको समझ में आ गया कि ये जो सरकार है ये कभी भी, जो कहते हैं ना, स्वार्थ की राजनीति को छोड़ नहीं सकती है, जाति की राजनीति को छोड़ नहीं सकती, धर्म की राजनीति को छोड़ नहीं सकती है। ये कलंकित राजनीति करने में इनको विश्वविख्यात हैं ये लोग, और वो उसी तरह की राजनीति करते आए हैं और पूरे के पूरे समाज को कलंकित करने का काम किया है। तो अब जब कि वक्त आ गया है कि इन्हें जवाब देना चाहिए, तो फिर ये तो होता ही है कि लोग जब चुनाव का टाइम आता है तो वो फैसले बदलते हैं, उनको अपने निर्णय पे जरूर है कि उनको पछतावा हुआ और पुनः उन्होंने सही फैसला लिया। और अब वो तमाम ऐसी दलें जो बीजेपी से तंग आ चुकी हैं, क्योंकि उन्होंने बीजेपी के शासनकाल को देख लिया कि उनके शासनकाल में महंगाई, बेरोजगारी, हत्याएं, लूट, मतलब त्राहिमाम। जिस राज्य में भी बीजेपी है वहां त्राहिमाम है, पूरा देश त्राहिमाम है, क्योंकि बेरोजगारी और महंगाई तो देशव्यापी है, किसी राज्य पर्टिकुलर एक राज्य में नहीं है, पूरे के पूरे देश में, और पूरे देश की जनता इससे भुगत रही है, हम देख रहे हैं किस तरीके से। तो अब बीजेपी के शासन को बदलने का वक्त आ गया है। यूपी में निश्चित रूप से आने वाले 10 मार्च को बीजेपी की सरकार बदलेगी। पूरे अगर देश की भी हवा की अगर हम बात करें तो निश्चित रूप से बेरोजगारी हटाने की है, महंगाई हटाने की है, एक समानांतर व्यवस्था की है, अधिकारों की है, जो मुझे लगता है कि बीजेपी की शासित राज्यों में ये बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है, क्योंकि हमने देखा है किस तरीके से चीज़ें आज पूरे देश और राज्यों में जहां बीजेपी शासित राज्य है वहां हो रही हैं। और अभी चूंकि यूपी में चुनाव है तो यूपी में निश्चित रूप से यूपी की जनता जो है वो चाह रही है ये तमाम चीज़ों से यूपी को छुटकारा मिले और यूपी में सुख, शांति, समृद्धि, रोजगार और विकास पुनः गठित हो। और मुझे लगता है ये सरकार जब बदलेगी तभी वो हो, होगा, संभव होगा।
मैम, योगी जी कहते हैं कि ये 80 और 20 की लड़ाई है, ये 80 और 20 का आंकड़ा क्या है?
पहले योगी जी को क्लियर करना चाहिए कि वो 80% वाले कौन हैं और जिस कहीं ये 80% वही तो नहीं है जिनकी जातीय जनसंख्या और जनगणना की मांग हम बार-बार कर रहे हैं, जिससे कि ये बीजेपी बार-बार मुकर रही है, क्योंकि ये वही कहते हैं ना साइलेंट 80% में वो किन-किन लोगों के बल पे, किन-किन लोगों के कंधे पे बंदूक रख के चलाने का काम करते हैं, किन-किन लोगों के भरोसे वो लोगों को ठगने का काम करते हैं, ये जुमलेबाजी करने का काम करते हैं। पहले उन 80% लोगों की जातीय जनगणना को सामने लाएं, तब ये बात करें 80 बनाम 20 हैं या ये 15 बनाम 85 हैं। पहले तो इनको क्लियर करना पड़ेगा, क्योंकि ये झूठ बोल करके लोगों को बरगला करके ठग करके ये जो राजनीति करने का ये करते आए हैं ना, अब इनकी दाल गलने वाली नहीं है। जनता समझ चुकी है कि ये जो बीजेपी शासित और बीजेपी की सत्ता जो है, विकास की कोई धारा नहीं बह रही है। जो वादे इन्होंने किए थे 15 ला, लाख हर के खाते में जाएंगे, 2 करोड़ नौकरियां देंगे, ये तमाम ऐसे झूठे मुद्दे को लेकर के बीजेपी जो है वो सत्ता में आई और उन्होंने लोगों को छला है, ठगा है और उसका निश्चित रूप से अब मुझे लगता है कि अंत होने वाली है, क्योंकि वो उनका घड़ा जो है ना झूठ का वो भर चुका है।
मैम, योगी जी इसे 80 और 20 का आंकड़ा बता रहे हैं और आप अभी 85 और 15 का आंकड़ा बता रही हैं।
देखिए, हम योगी, योगी जी के जैसे आंकड़ों के खेला तो खेलते नहीं हैं, लेकिन जब योगी जी आंकड़ों की बात करते हैं तो योगी जी को क्लियर करना चाहिए कि भाई वो 25 और 75 कौन है, 80 और 20 कौन है, 15 और 85 कौन है। देखिए, एक आंकड़ों की बात नहीं है। हम विश्वास करते हैं, अगर मैं बिहार की बात करूं तो ए टू जेड में हम विश्वास करते हैं, इसमें हर जाति, हर धर्म, हर तबके के लोग आते हैं। लेकिन योगी जी की जो राजनीति होती है वो कुछ जाति विशेष की राजनीति होती है। अगर मैं उन जाति विशेष के आंकड़े पे बात करूं तो वो सिमट के रह जाएंगे मुट्ठियों में। तो वो मुट्ठी भर लोग जो पूरे के पूरे भारत में राज्य करने का सपना देख रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं लोगों को, वो कौन है उसकी आप आंकड़े बाहर निकालिए ना, जिससे कि बीजेपी हमेशा मुंह मोड़ते आई है, नजरें चुराती आई है, चाहे नरेंद्र मोदी जी हो, चाहे योगी जी हो, चाहे हमारे बिहार के मुख्यमंत्री और डबल इंजन की सरकार ही क्यों ना हो, लेकिन सारे लोग इस कड़वे जो सत्य को है ना वो सामने नहीं लाना चाहिए, क्योंकि जानते हैं कि अगर वो सत्य बाहर आएगा तो इनकी राजनीति जो है ना वो धूमिल हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी, ये इनका जो है ना खात्मा हो जाएगा।
तो ये थी हमारे साथ राजद की प्रवक्ता Sarika Paswan और जैसा कि सुना आपने इन, इनका कहना है कि बीजेपी की सरकार में सब बड़बोलों की सरकार है और इस बार यूपी में बीजेपी का सुपड़ा साफ होने वाला है। हम आ, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कैमरा पर्सन अमान के साथ अपर्णा, धन्यवाद।